हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में type of polygons समझाएंगे। अब सबसे पहले what is polygons. Simple closed curve made up of only line segments is called a polygon. साधारण क्लोज्ड कर्व जो केवल रेखाखंडों से बना हुआ हो वो पॉलीगन कहलाता है, यानी बहुभुज कहलाता है। अब इसके प्रकार क्या-क्या हैं? फर्स्ट है regular irregular, second convex concave, third simple complex. तो ए फर्स्ट है रेगुलर पॉलीगन। अब regular polygon has all equal sides and angles. Regular polygon होती है समबाहु बहुभुज। समबाहु का मतलब होता है सभी भुजाएं समान। तो regular polygon has all sides and all angles are equal, यानी सभी भुजाएं बराबर और सभी कोण बराबर हों। इसके दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं। एक तो ये ट्रायंगल का है जिसमें तीनों साइड्स जो हैं वो बराबर हैं, इक्वल हैं, और सभी एंगल्स भी इक्वल हैं। तो ये रेगुलर पॉलीगन का एग्जाम्पल हो गया। सेकंड एग्जाम्पल जो है इसका हेक्सागन का है। तो हेक्सागन में ये सभी सिक्स साइड्स जो हैं वो इक्वल हैं और इसके एंगल्स भी इक्वल हैं। तो ये रेगुलर पॉलीगन के एग्जाम्पल हो गए। अब आता है इर्रेगुलर पॉलीगन। अब irregular polygon has an unequal side and angle. भाई जिसकी साइड्स बराबर नहीं हो और एंगल भी बराबर नहीं हो वो इर्रेगुलर पॉलीगन कहलाती है, यानी विषम बाहु बहुभुज, जिसकी भुजाएं अलग-अलग हों और एंगल्स अलग-अलग हों तो वो क्या होती है? इर्रेगुलर पॉलीगन, विषम बाहु बहुभुज होती है। इसका ये एग्जाम्पल है जिसमें ये प्रत्येक साइड्स जो हैं वो अनइक्वल हैं, यानी बराबर नहीं है, और इसके एंगल्स भी बराबर नहीं है। तो ये इर्रेगुलर पॉलीगन का एग्जाम्पल हो गया। इसके बाद आता है कन्वेक्स पॉलीगन। अब convex polygon has every interior angle less than 180 degree. Convex polygon होती है उत्तल बहुभुज, जिसमें प्रत्येक इंटीरियर एंगल यानी अंतःकोण वो 180 डिग्री से कम हो। प्रत्येक जो इंटीरियर एंगल है वो 180 से कम होगा तो वो कन्वेक्स पॉलीगन होती है।
तो इसका जो एग्जाम्पल है ये क्वाड्रिलेटरल के रूप में दिया हुआ है, ये इसका एग्जाम्पल है जिसमें प्रत्येक जो अंतः कोण है वो 180 डिग्री से कम है। अगला आता है कनकेव पॉलीगन। कनकेव पॉलीगन होती है अवतल बहुभुज। अब वो क्या होती है, Concave polygon has at least one angle greater than 180 degree. भाई जिसमें एक कोण, कम से कम एक कोण 180 डिग्री से बड़ा हो वो कनकेव पॉलीगन कहलाती है, अवतल बहुभुज कहलाती है। अब ये इसका एग्जाम्पल है। इस फिगर के अंदर ये जो एंगल है ये 180 से बड़ा है। अब एक कोण जो है 180 डिग्री से बड़ा हो तो वो कनकेव पॉलीगन कहलाती है। और उसके जो एग्जाम्पल हैं और क्या है, अब इसके जो डायगोनल हैं कन्वेक्स के, इसके तो अंदर मिलते हैं और कनकेव के जो हैं वो बाहर जाते हैं। जैसे इनको आप ज्वाइन करेंगे तो ये फिगर से बाहर मिल रहे हैं, तो बाहर जाए जो विकर्ण यानी डायगोनल वो कनकेव हो जाएगा और जो अंदर रहे वो कन्वेक्स हो जाती है। अगला आता है simple polygon. Simple polygon has only one boundary and does not intersect itself, यानी इसकी एक बाउंड्री होती है और जो भुजाएं हैं, जो साइड्स हैं, वो इंटरसेक्ट नहीं करती कोई भी। तो ये एग्जाम्पल इसका है क्वाड्रिलेटरल का। ये सिंपल होती है साधारण बहुभुज, तो ये साधारण बहुभुज हो गई, इसकी एग्जाम्पल हो गया। अगला आता है कॉम्प्लेक्स पॉलीगन, जटिल बहुभुज, जिसमें इंटरसेक्ट्स इटसेल्फ, जो साइड्स हैं वो इंटरसेक्ट करती हैं, ओवरलैप करती हैं एक दूसरे की। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया। भाई एक तो आपके पास ये ट्रायंगल बन रही है और एक ये ट्रायंगल बन रही है, तो ये एक दूसरे को ओवरलैप कर रही हैं यानी काट रही हैं आपस में, तो ये जटिल हो गई, जटिल पॉलीगन, यानी इसमें कॉम्प्लेक्स पॉलीगन होती है, जटिल बहुभुज, जो साधारण न हो कहने का मतलब। तो भाई वीडियो को लाइक करें और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अगली वीडियो में आपको name of polygons according to sides ये करवाएंगे। Thank you.